तो आज को टॉपिक क्या है बादामी गुफा हम देखेंगे बादामी गुफा किस राजिय में पढ़ती है किस जिले में पढ़ती है किस के करीब में पढ़ती है यानि किस जगे पर पढ़ती है कितनी गुफाएं है किस धर्म से रिलेटेड है कितने तरीके के हैं पर चित्र हम को मिल जाते हैं खोज किस ने की यानि काफी चीजों के बारे में हम लोग यहां पर डिस्कस करने वाले हैं तो अगर आप आर्ट का exam देने जा रहे हैं किसी भी state से तो इस सब के लिए ही important है तो start करते हैं आज को topic बादामी गुफा हम लोग देखते हैं कि बादामी गुफा किस राज में पढ़ेगी तो सबसे पहले आपको यादगना है बादामी जो गुफा पढ़ती है वो आपकी पढ़ती ही करनाटक जाएगी तो आई होल के करीब हो जाएगी और पूछा जाए जगे का नाम के बादामी यानि कि आज प्रेजन टाइम इसका नाम क्या है तो आपको यादगना है तो इस तरीके से ये दोनों ही आपको पॉइंट क्या दखने बात्यापी पुरम नामक इस्थान जो है बादामी गूफवा औ बादामी जगे ही बादामी गूफवा है करनाटक राज में पढ़ेगी, बीजापूर जिला याद रखना है किसके और करीब हो जाएगें था वात्यापी पूरम नाम Ditôi था- ऐसा कहा जाता है, तो इस तरीके से किस time की कुफा हो जाएगी, तो ये हम लोगों को देखते ही सारी चीज़े हम लोगों को learn भी होनी चाइगे, क्युंकि जाहिर सी वाते हम लोगों को learn भी करना होता है, तो हर वीडियो में जैसे मैं कहते हूं कि चीजों को हम लोग इस तरीके से पढ़े कि चीजें आपकी उसी वक्त learn हो जाएं क्योंकि इतना syllabus होता है कि आप हर चीज को बार-बार revision नहीं कर सकते हैं हलाकि revision तो आपको करना है लेकि फिर भी अगर आप चीजों को साथ-साथ learn करते चलेंगे तो आपके लिए क्या होगी आसानी होगी तो इस तरीके से हम लोगों ने देख लिया बादामी गुफा की किस काल की है तो चालू की कालीन गुफा है clear बात फिर हम आगे देखते हैं यहां पर कुछ मैंने images ले रखी हैं अभी हम लोग images को देखेंगे बाद में ठीके तो यहां पर यहां पर आपको सारी PDF में मिल जाएंगे जितना भी मैंने यहां पर लिख रखा है सारा आपको PDF की form में study additional जो हमारा telegram channel है उस पर आपको मिल जाएंगी और इसका description में देखिएगा उसका link भी आपको provide करा किसने खोज की थी इस ट्रेला क्रैमरिश ने बादामी की खोज की अब इसको याद कैसे रखना है यह भी आप दिहान लखिए बादामी से आपको क्या बना देना है बादाम बना देना है बादामी से आपको क्या बनाना है बादाम बनाना है और बादाम की खोज किसने की थ तो आपको चीज़ें हमेशा लान रहेंगी ठीक है अभी तो आप जैसे कि examination hall में बैठेंगे तो पूछा जाएगा बादाम की खोच किसने की तो इस तरीके से आपको चीज़ें वहाँ पर बिल्कुल आपको बिल्कुल लान रहेंगी ठीक है तो इसी तरीके से आप याद करिए फिर भी इसी तरीके साब छोटी चोटी चोटी बना लिया करिए कोई ट्रिक की कोई वीडियो को ऐसा कुछ नहीं होता आप जो चीज़ पढ़ते हैं आप सोची कि आप इसको किस तरीके से याद कर सकते हैं यानि कि आप अपने ब्रेन प्रेशर डालिए कि इस टक शांचन था का टक्षाषन था छांथा है नहीं कर शांचन था टालूख वर इस चलेगा इस चालूख की कालिन बहुए उससे होते थे एक राजा होते जिनका नाम क्या था पुलकेशियन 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 पुलक तक कि किसका हो जाएगा कीरति वर्मन को हो जाएगा तो कहने मेरा सेंस यह है फादर का नां क्या हो जाएक कि पुर्य केश्य एक रखे गदा में प्रथम और पोते क्या हो जाएगे ब्दर्ति व ग्रत तो इसी तरीके से आपको चीजे अच्छे से याद रखनी है क्योंकि एक्जाम में आपको थोड़ा सा दिमाग में रखना है ठीक है तो पुलकेशियन प्रथम के बेटे का नाम कीरतिवर्मन था और उनके पोते का नाम क्या था पुलकेशियन दितिये था तो ये आपकी पहली पीडियो हो गए य helped दूसरी पीडियो हो गए और ये आपकी तीसरी कीरतिवर्मन के मरण और प्रांत जब जो है क interfma मर जाता है मरने के बाद क्या होता उसका छोटा businessि बना कौन उसका जोटा बहाई जो ठास उसमें क्या है चार्लुक साम्राज का शासरशर बनता यानि मैज मंगलेश जो है वो क्या है चालुक की सामराज का शाशक बनता है लेकिन होता क्या है उसके बाद क्या होता मंगलेश जो था तो वो कम अमुरुक था इसी वज़े से उसको किस ने हरा दिया था पुलकेशन दिति यानि कि जो पोता था उसने उसको हरा करके फिर वो खुद गड वनमन होता है उसका जो छोटा भाई था जो छोटा भाई था वो बैठता है ठीक है लेकिन बाद में इसके जो छोटा भाई जो बैठा था जिसका नाम मंगलेश था तो उसको हरा करके यानि कि उसको हरा करके वो फिर से कौन बैठ जाता है पुलकेश्वें दित्तिये बैठ ज राजधानी बनाया है यहां पर अभी बात करेंगे तो कहने का मतलब यहां वादामी है को अपनी राजधानी बनाता है और यह मंगलेश था ये क्या था कलाप्रेमी राजा था इस वजे से इसके शासिनकाल में कहा जाता है कि kailाउ का महान संरक्षक था तो इसी के राज में कया है महा बली पूरम काची पूरम और बादामी की चौती गुफा बनकर तयार हुई ठीक यानि कि महाबली पूरम काम इसके टाइम में होता है और आपका काची पूरम का भी होता है महाबली पूरम काची पूरम वाला जो हो जाएगा और फिर जो बादामी की जो चौथी गुफा है अपि हमने बात करेंगे बादामी में कितनी गुफा है मैं आपको बता दू बादा दुरंदक की दृषिट से त्रेष्ट मानी जाती है यानि जो गुफा नंबर 4 है मैं बात कर रहे हूं का नियों नियूज इस तरीके से बात हो गई यहाँ मैप में आपको चालू के एमपायर यहां पर आपको मिल जाता है यानि कि दकश्र भारत की यहाँ पर बात हो रही है फिर हम देखते हैं बादामी गुफा की टाइंप यहापको दोनों ही यहापर सन आपको इस तरीके से याद करने हैं तो इस Cute बाई ПрShell मैंने आपको बता आता है मंगले शासन बनाते हैं इनकि जो फोटा बाई था तो उसका कीर्थी वर्मन को चोटा वाई था मंगलेश उसने शासन समारा था तो उसके शासन काल के बार्वे वर्ष का लेक मिलता है बार्वे वर्ष का एक लेक प्राप्त होता है जिसका समय कहते पांसो उन्यासी था यानिकि 579 था 54,589 था इसके आधार पर इस गुफा का समय क्या बताया गया झाए थीक है तो यहां पर कहने का सेंस मेरा यह है जो मंगलेश के टाइम में जब 12 वर्ष्टा तो वहां पर से एक लेक मिलता है जिसमें इसका उलेक होता है तो इसी आधार पर कहा जा सका है कि ये 589 में ये गुफा बनी होगी निश्चित किया गए इस अभी लेक से बादामी की गुफा के निर्मार के संबन्दे सूचनाय प्राप्त है यानि इस अ पर उसके में ठापणों मन्दिर के कितने पार्ट होते हैं यानि काफी चीजे हम लोगों ने इस्थापत में क्लियर की है तो अप जो प्लेड के यह अधार पर आपको साली चीजें इस इस से और इस चीज़ें किया कि अधिक और प्रदिक्ष्रापत शेज्जी हम लोगों वहाँ पर डिस्क्रस के थी तो फिलाल यहां पर हम लोग इसके बारे में डिस्क्रस ना करें तो ज्यादा बेटर रहेगा तो जिसके इस्थान पर क्या चौथी गुफा के इस्थान पर मुख्य मंदप में विश्नु की प्रतिमा तो जो प्रतिमा का जो मुख्य प्रतिमा यहां पर आपको विश्नु की भी प्रतिमा मिलती है तो यहां पर जिसके अनुसा चौथी गुफा के मुख मंडप में विश्नु की विश्नु जी की विश्नु भगवान की प्रतिमा यहां पर इस्थापित की गई है और मंदिर में पूजा पार्ट के लिए अनुदान स्वर यानि कि बादामी गुफा में जब हम जाते हैं तो वहाँ पर जो अलंकरण मिला है तो उस अभी लेक के तरह था हमें क्या देखते हैं कि मंगलेश की सभा के चित्रकार वाकटक के सामय से चली आरी परेंपराओं का पालन कर रहे थे ठीक है यानि कि जो हमें बादामी गुफा हमें जो अभी लेक मिलते हैं जो चित्रकारी मिलते हैं तो उससे हम लोग ये अंदाजा लगा सकते हैं कि जो बादामी गुफा के जो चित्रकार हैं जो चित्रकारी की है वो किसके समय से चली आरी परेंपरा का पालन कर रहे थे यानि कि उससे थोड़ा सा आइडिया ले रह फिर अगर हम बात करें, यहाँ पर मैंने मंगलेश का टाइम बता दिये कि किस समय की यह बात है, अगर हम पुलकेशियन दुतिय की बात करें, पुलकेशियन यहाँ पर पुलकेशियन गलत लिग गया है, तो इसको आप सही कर लिजेगा, पुलकेशियन दुतिय का शाशनकाल क के बात करें तो इसका शाषन क्याल का है 608-642 अब दीखें बादामी गुफा जो बनके तयार हुई थी किसके समय में तो मंगलेश को भी आपको याद रखना और पुलकेशन दित्यों को भी याद रखना है तो बुक में अलगला तरीके से दिया होता है तो मंगलेश और पु पुलकेशन दित्यों को बने तो इसका ताइम पीरिड आपको मंगलेश और पुलकेशन भी लिखा आता है कहीं पर पुलकेशन भी लिखाता है तो इस पर आप मच जाईए तो वहां पर आपको जो भी आप्शन मिल जाए तो आप उस पर टिक कर दीजगा ठीक है ठीक नहीं करना मलब राउंड करना होता है बादमी गुफा के चित्रों का समय क्या हो जाएगा मंगलेश और पुलकेशन जुत्त्य के शासनकाल के बताये जाते हैं बिल्कुल आपको याद अखना मंगलेश और पुलकेशन दोनों को याद अखना है फिर हम बात करत और को बता खाया है कि यहां पर कितनी गुफा यहां पर 4 गुफा है तीन क्या हो जाएंगे आपकी भ्रामाद सो रिल्येटन है जबकि ए हीन्दू धर्म को बाटा गया है कहये तो यहां पर क्या फैसστर रिल्येटन और यहां पर वैश्णु धर्म हो जाएगा जो शिव को मानते हैं वो क्या है शैव धर्म के हो जाते हैं और जो विश्णु भगवान को मानते हैं वो वैश्णु धर्म के हो जाते हैं बलब वैश्णु धर्म मतलब कहा जाता है दोनों ही अगर हां option में आ जाए कि जो गुफा गुफा नमबर जो एक है वो किस धर्म से रिलेटेड हो जाएगी जब कि गुफा नमबर जो दो और तीन है वो किस धर्म से रिलेटेड हो जाएगी और गुफा नमबर जो चार है वो किस धर्म से रिलेटेड हो जाएगी तो गुफा नमबर चार वो क्या हो जाएगी जैन धर तो इस तरीके से आपको चीज़े याद रखनी है, गोफा नमबर जो चार है, वो किस धर्म से रिल्येटेट हो जाएगी, जैन धर्म से रिलेटेड़ चीज़े हो जाएगी, तो इस मिल Carolyn तो सबसे चितरित यादधी जो किस धर्म की तो वैशनों धर्म की है और गुफा नबर दो की बात करें तो सबसे छोटी है जो कि दूसरी गुफा वो सबसे बड़ी है, तो बड़ी कौन सी हो जी घूफा नंब्र तीन हो जाएगी और धो क्या है वह छोटा है यानिकि वैशनो धर में दो छोटा है तो ये क्या होजेगी सबसे छोटी गुफा हो जागी. बात clear हुई. कितनी गुफा है मिलीड़ी? 4 गुफा है जिसमें आपको याद रखना है 3 ब्रामर्षणे हो जाएगी, 1 हो जाएगी आपके जैनधर्म से इसमें ब्रामर्षणमे भी आगर हम सो देखें ठीक यानि कि बड़ी है इस तियासे आद कर लेगे ये बड़ी होने की वज़ए से इसमें चित्ररकार कहा है ज्यादा हुआ है ठीक हो गुफार नमर दो कि अगर बात करें तो यहां पर आपको चीज लर्न हो गई होगी आई थी फिर हम बात करते हैं जो कला इतिहासकार क्या ह परसी ब्राउन ने बादामी गुफा के संबद में क्या उनकी राय थी क्या उनकी सोच ती वो हम यहाँ पर देखते ह। तो परसी ब्राउन ने बादामी गुफा के विशे में लिखा कि बादामी गुफा के भीतर आकर यानि कि बादामी गुफा के जब अंदर प्रिवेश करते हैं तो उनके वैभों को देखकर मनुश सच मुझ चक्कित हुए बीना नहीं रह सकता है यानि कि ब्राउन ने क्या कह परसी ब्राउन ने क्या कहा कि जब हम लोग क्या है जब बादामी गुफा में एंटर करते हैं जब अंदर जाते हैं तो इतने वह इतना खुब्सूरत तरीके से बना इतना इत्रेक्टिव बना है इतना ज्यादा खुब्सूरत बना है कि उसको देखे बगार हम लोग यानि कि इस तरीके से की गई है तो इसको देख करके ही इंसान क्या हो जाता है एट्रेक्ट हो जाता है उससे यानि कि उससे जाद है उसका दिल खुश हो जाता है कि क्या बात है यानि कि इस तरीके की चीज भी हमारे भारत में है यानि कि मुझ से जैसे निकल क्या क्या वा वा क्या बा round क्या कहते हैं कि अगर हम इस गुफा में enter करते हैं तो हम लोग का move बिना बोले बिना कुछ कहे रुक नहीं सकता है यानि कि उसको देखने से हम लोग की आंखें बड़ी हो जाती है तो इस तरीके से हम लोग यहां पर देख सकते हैं फिर अगर बात करें अब जाहिर सी बात है जो गुफाएं हैं तो उनकी प्रतिलिपियां बनी होएंगी क्योंकि उसको हम लोग क्या करना होता है उसको हम लोग सेक्योर करके रखनी हो दिया निकि उनकी यादों को रखना होता है तो इस वज़े से महापस अब प्रतिलिपिया वगर बनाई गई तो इनकी जो पृतिलिपिया क्या है ललिद कला अकादमी के निमंतर पर रियाने की ललिद कला अकादमी के वैला की कहने पर करके क्या किया जो है इस ये बादामी गुफा की पृति कर तैयार की लेकिन जो मेन नाम होता है नाम हमेशा उनका होता है जो कोई भी आप गुरुप देख लीजिए जो इसमropy्व सद्वान है जीती पूरी टीम है नेकिन नाम किसका होता है जो उसमें head होता है जो इसका leader होता हुआ उसका नाम होता है इसी तरीके से JL अहिवासी और उनके और जो उसके जो साथी कलाकार थे उन्होंने इसकी प्रतिलिपिया तयार की बात clear हुई अब हम लोग नेक्स लाइड पर देखत ये हिंदु धर्म स возвращ अ są मिलेंगे तो यहां पर क्या हो रहा है विवा हो रहा है तो इस तरीके कि चीजे हैं Nem date यहां पर की तो पपल्ला भुजाओं वाले शिव जी का यहां पर चित्र हम लोगों को मिल जाता है फिर है कीरति वर्मा यानि कीरति वर्मा को परिचारकों के साथ दिखाया गया है तो इंद्रसभा में गायन वादन का चित्र भी आपको बादामी गुफा में मिल जाता है विरहरी रमडी यानि कि विरहरी जो रमडी का जो चित्र है उसने इस तरीके से अपने भाव को उत्पन किया है इस वजह से यह क्या चित्र हो जाता है इसी तरीके से आपको याद करना विरहरी जो रमडी का जो चित्र है वो कहां से प्राप्त है तो आपको कहां से हो जाएग तो आपको बादामी गुफा हो जाएगा क्योंकि क्वेस्टन जो जो इंपॉर्टेंट होते हैं उसलिए यहां पर तीर थंकर के भी चित्र यहांपर आपको प्राप्त होते हैं से अधकली जी यहाँ पर क्या हो जाएं एक शीव विवा मिलता है सोला भूजी शिव जी का चितर मिलता है कीर्थिवर्मन को परिचारकों के साथ दिखाया गया है वरा कि प्रतिमा यहां पर मिली है इंड्र सबा में गायन बाधन का एक चितर हैनि कि इंड्र जो सबाह होती है वहाँ पर गायन बादन का जो है इस तरीके से वहाँ पर चित्रित किया गया है विरहडी रमडी का चित्र है यहां से प्राप्त है बादामी गुफा से और तीन जैन तीर्थंकर के यहां पर चित्र मिल जाते हैं तो बात क्लियर यहां पर मैंने यह पिक्चर ले रखा है तो जब Google में search करेंगे तो आपको वहाँ पर चित्र भी मिल जाएंगे फिर हम बात करें यहां पर कुछ और चीज़े देख लेते हैं हम जहाँ पर कि क्या चीज़ है इसका मुल्यांकन कैसे हुआ इस तरीके देखते हैं देखें चित्रों का यदि मुल्यांकन किया जाए अगर च इनके चित्र है वह क्या है कुछ बयां कर रहे हैं बहुत सकते हैं बहुत जटा अच्छे रहे थोरगे हैं वाले फैसे होते हैं जिन्वे कोई expressions नहीं है लेकिन यहां पर चित्र आपको मिल जाते हैं अभिव्यक्ति पोरिए कि ऐसा लगता hard of waves कर रहे हैं ठीक बया कर रहे तो इनका चित्र चित्रड विधान बाग अजंता शैलियसे काफ़ी मिलता यानि कि बादामी गुफा का चित्रण कार है किसे मैच करता है इस भाएग गुफा और अजनता गुफा से मैच करता है काफी हत तक मिलता है ऐस teh भायति पीछे अध्याτέमिक्ता और ग्रेशनंत मिल जाते हैं तरह नाहीक से supported by दूनियावी पादामी के चीजँ होगKE , बल्गि क्या है जो ईशवर की प्रती लीन वाली चीजँ होती है जो आध्यात में मैं होती है वह हमको किसमें मिल जाती है बादामी गुफा में मिल जाती है, किंटु चेतर क्या उतक्रषते यह को बनानी कि तो कोशिश यहां कि, यहां के जो चित्र जो हैं वो अनुपात हींता अवश दिखाए गए हैं फिर भी क्या है इसमें इसमें क्या है। भाव कि ढी चेजिए अनुपात में इतनी ना होने मिंखेंए इस तरीके से हम दोगों क्या पढ़े कि आम गुफा पढ़ी यानी कि हरोगों यहां पर्डिस्कस की बादानी गुफा पढ़ती कहां किस राजे में पढ़ती संध्र है कौन सी कोफाह verschied है कौन सी गुफा बढ़ी है ठीक है इसकी प्रतिल्पे किस ने त्यार किया निक काफी चीज़ें यहां पर हम लोग डिस्कस की और इसी तरीके से question आपके exam में पूछ जाएंगे और यही सारे points आपके यहां पर आते हैं तो जो जो अच्छा अपनी तरफ से response देने की कोशिश करूँगी तो इसी तरीके से आप क्या करिए यानि कि वीडियो को share जरू कर दिया करिए यानि कि आप से सिर्फ मुझे इतने चाहिए क्योंकि आप लोग करते हैं कि मैं paid classes चलाईए तो आप लेंगे तो तो आप लोग आपसे इतनी request है कि आप वीडियो को share कर दिया करी जिससे कि और लोगों तक मेरी वीडियो पहुचे और लोगों तक यानि कि हमारी जो family है YouTube family यानि कि additional family है उसका criteria थोड़ा से बढ़े ठीके तो अब हम लोग वीडियो को यहीं पर end करते हैं अब हम लोग मिले